नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। सबसे पहले तो जिस खबर का आप सभी को बेसब्री से इंतजार है वो खबर आ चुकी है। HDFC bank analyst meet का आउटकम आ चुका है। इसे प्रीवियस वीडियो भी मैंने एक्चुअली में HDFC bank पे ही डाली है, फुल फ्लेज वीडियो है वो, लेकिन उसमें मैंने एनालिस्ट मीट के आउटकम का जिक्र नहीं करा क्योंकि उस समय तक आई नहीं थी खबर। खबर आते हुए दिख रही है आपके लिए अभी, जहां पे जितनी भी चीजें हुई है ना, सब में एक ही कंक्लूजन निकल के आ रहा है, भैया पैसा नहीं है बैंक के पास और लोन बट रहा है दबा के। तो ये पैसा कहां से आएगा, बस एक ही सवाल देखने को मिला है पूरे एनालिस्ट मीट में। बाकी थोड़ी थोड़ी डिटेल्स, डेटा ड्रिवन चीजें आपके साथ जरूर डिस्कस करूंगा इस वीडियो में, लेकिन और क्या क्या चीजें डिस्कस करेंगे। FIIDI का डेटा आज तो कुछ हुआ ही नहीं है पूरे मार्केट में, जिसमें हम लोगों ने वन साइड ऊपर जाते देखा, फिर गिरावट भी देखी एट द एंड, लेकिन फ्लो तो थे ही नहीं मार्केट में। लो लिक्विडिटी, बिल्कुल भी लिक्विडिटी नहीं थी, मैं ये कह सकता हूं। साथ ही साथ आज अमेरिका का बाजार तो बंद है, तो अमेरिका से तो हमें कोई क्लू लेने नहीं है, लेकिन जरूरत है ये जानने की कि कल भारतीय बाजार क्या एक बार फिर से लाइफाई लगा के ऊपर जाने के लिए तैयार है या फिर आएगी ऊपर से प्रॉफिट बुकिंग। साथ ही साथ और कहां कहां आपको बड़ा एक्शन होते हुए दिखेगा, इसको भी समझने की, जानने की कोशिश करेंगे। शुरू करता हूं एक एक करके सारे पॉइंट्स को कवर करना। तो सबसे पहले मार्केट के साथ शुरुआत करते हैं FIIDI के डेटा के साथ। नेट नेट बात करूं तो 452 करोड़ की DIIs आज कैश मार्केट में खरीदारी करके गए हैं और FIIs साढ़े सात सौ करोड़ की बिकवाली। ये हो गया नेट फिगर। इससे हमें नहीं पता चलता कि टोटल लिक्विडिटी कम थी या ज्यादा थी। नेट से पहले हमें टोटल देखूंगा तो मुझे पता चलेगा लिक्विडिटी का। देखिए नॉर्मली जो DIIs हैं वो करते हैं काम 12 से चौदह हजार करोड़ के, 10 से चौदह हजार करोड़ के बीच में सेलिंग बाइंग आता है, और जो FIIs हैं 12 से सोलह सत्रह हजार करोड़ के बीच का काम चलता है इनका। और आज के ट्रेडिंग सेशन में DIIs 8,000 करोड़ का केवल खरीदते हुए दिखे हैं, जिसके सामने 7,600 करोड़ का बेच कर गए हैं, और नेट इसकी के चलते निकल के आ गया साढ़े चार सौ करोड़ की बाइंग का। तो ये तो सात आठ हजार का करोड़ का काम करके गए हैं आज, इन्होंने तो काम ही नहीं किया। वहीं अगर मैं FIIs की बात करूं तो इन्होंने DIIs से भी कम काम किया है, नॉर्मली जो DIIs करते हैं उसके सामने। आज ये 10,170 करोड़ का खरीद के चले गए, जिसके सामने 10,922 करोड़ का बेच दिया। तो इनका भी डेटा बहुत कम है। तो आज पूरे दिन मतलब बेफिजूल का एक्शन था। अमेरिका का बाजार बंद क्या रहा कि इन्होंने काम ही नहीं करा। आज साढ़े सात सौ करोड़ की इस हिसाब से नेट नेट इनकी सेलिंग आ गई। हालांकि अगर मैं ग्लोबल मार्केट छोड़ के अपने भारतीय बाजार पे केवल और केवल फोकस करूं तो गिफ्ट निफ्टी तो मेरे को ये सजेस्ट कर रहा है भाई साहब कल हमारे लिए 22,200 के पार बाजार निकलेगा। हालांकि उसमें एक बड़ा कंट्रीब्यूशन होगा कल अमेरिकन मार्केट्स का। डाउ फ्यूचर, नैस्डैक फ्यूचर कैसे ट्रैक कर रहे हैं, ट्रेड कर रहे हैं, उसको भी हम क्लोजली वॉच करेंगे क्योंकि कल अमेरिका का मार्केट ओपन होने वाला है। तो आज अपने भारतीय बाजार में एक बढ़िया ट्रेडिंग सेशन था जहां पे दिन के दौरान 3 बजे तक आपने हायर हाइज लगते देखा। इनफैक्ट 3 बजे तक नहीं, दो बज के छब्बीस मिनट तक, दो बज के सत्ताईस मिनट के करीब हमने टिक देखी है 22,186 की, जो कि हाई लगाया आज लाइफ हाई।
उसके बाद एक सेलिंग प्रेशर आया जहाँ पे हम लोगों ने 22,100 के करीब का लो लगाया, ऊपर से सतासी पॉइंट्स टूट गया बाजार एंड एट द एंड 22,122 के करीब क्लोजिंग आई है। ये हुआ आज का डेटा। आगे मैं आप सभी के साथ बात करूँ कल की तैयारी, तो कल मेरे को लगता है जब देखो हम लोग पॉजिटिव हैं यार, मार्केट जब तक 22,000 के नीचे नहीं निकलेगा मेरे को नहीं लगता कोई नेगेटिव ट्रिगर करेगा। FIIDI का डेटा नहीं था, ये मेरे लिए शॉकिंग है, और अमेरिकन मार्केट्स भी बंद है तो ज्यादा मैं कॉन्फिडेंस के साथ कुछ कह नहीं पा रहा हूँ। बट कल के ट्रेडिंग सेशन में मेरे पास डेटा भी होगा, मेरे पास अमेरिका का बाजार भी होगा, तो मैं अच्छे से प्रिडिक्ट कर पाऊँगा और जज कर पाऊँगा। मेरे को लगता है यही है कि लो लिक्विडिटी और हाई लिक्विडिटी हो, मार्केट में रिटेलर्स का व्यू पॉजिटिव हो गया है दोबारा से, मार्केट में मूड माहौल पॉजिटिव बनना चाहिए और आज नहीं तो कल बाइंग तो आनी है। तो ये 22,200 और 250 का लेवल दिखाना चाहिए निफ्टी, और स्टॉप लॉस स्ट्रिक्ट होगा इक्कीस नौ सौ अस्सी का, यानी कि यहाँ से 140 पॉइंट का। आगे बढ़ते हैं हम स्टॉक स्पेसिफिक। तो सबसे पहले बात कर लेता हूँ एचडीएफसी के एनालिस्ट मीट में हुआ क्या है भाई साहब। हुआ ये है कि कंपनी की जो मार्केट शेयर है लोन के मामले में वो 14 टू 15 परसेंट का है करंटली, और डिपॉजिट रेशियो जो है वो लगभग, अ, उनका मार्केट शेयर है 11 से 12 परसेंट का। कंपनी ने एलडीआर यानी कि लोन टू डिपॉजिट रेशियो अपने क्वार्टरली नंबर्स में कहा था कि भाई साहब 110 परसेंट का हो गया है, और ये पोस्ट, अ, प्री मर्जर जो था ना, मर-, इनके HDFC Bank और एचडीएफसी के मर्ज होने से पहले 85% पे रहता था, तो काफी तेजी से बढ़कर आया। लोन टू डिपॉजिट रेशियो यानी कि कंपनी लोन तो बांट रही है अच्छा खासा, लेकिन पैसा नहीं आ रहा बैंक के पास, डिपॉजिट नहीं आ रहे उतनी। अब जब डिपॉजिट आएँगे ही नहीं तो लोन कैसे बांट दोगे आप, तो आपकी ग्रोथ को स्लो होना पड़ेगा। ये एक चिंता का विषय बना जिसकी वजह से स्टॉक टूटा था। और इसमें भी इसी पे मुद्दे, इसी मुद्दे पे बात उठी जहाँ पे सीईओ जी ने ये कहा है, कंपनी के जो सीईओ हैं बैंक के, उन्होंने कहा है हम फंड रेजिंग करेंगे और फंड रेजिंग करने के ऊपर विचार कर रहे हैं। बाकी मार्केट को लेकर इनका कोई चिंता का विषय नहीं है, सब कुछ ठीक ठाक है। तो मेरे को लगता है फंड रेजिंग को लेकर हम मार्केट कैसा रिएक्ट करता है वो तो कल ही पता चलेगा, बट फंड रेजिंग होगी HDFC Bank के द्वारा, जिसकी वजह से वो अपने लोन्स को बढ़ाएँगे। लोन का मार्केट शेयर इनका तेजी से बढ़ रहा है, लोन बांट पा रहे हैं ये, लोन की कोई दिक्कत नहीं है। ग्रोथ की यहाँ पे लोन ग्रोथ में कोई दिक्कत नहीं है, दिक्कत है तो डिपॉजिट्स में। बैंक के पास खाते खुलवाओ, पैसे डालो तो HDFC Bank बचा रहेगा, बचा इन द मीन तेजी से ग्रो करेगा, जो इशू है वो सॉल्व हो जाएगा। बाकी बचे रहने में तो कोई दिक्कत वाली बात है नहीं, HDFC Bank दिग्गज है, कुछ ना कुछ करेगा, थोड़ा बहुत इन्हें दिक्कत होगी अभी ऐसा लग रहा है। आगे मैं आप सभी के साथ बात करूँ और कहां कहां फोकस रहने वाला है, तो मैं डायरेक्टली इक्विटी पे आ जाता हूं और स्टॉक स्पेसिफिक बात करता हूं। पीरामल की बोर्ड मीटिंग है ट्वेंटी सेकेंड फरवरी को, फंड रेज अनाउंस कर रहे हैं 600 करोड़ का भाई साहब विया एनसीडी के द्वारा, और ग्रीन शू ऑप्शन भी आने वाला है यहाँ पे, तो ये एक अपडेट हो गई। एंजल वन भी फंड रेज करने वाला है, 22 फरवरी को मीटिंग है। JSW steel company I stake worth rupees one billion dollar in Australian Blackwater coal mine, ये खबर आते हुए दिख रही है। Ramkrishna forging, Apollo Microsystem, C L educate, इस तरीके के कुछ स्टॉक हैं जो खबरों में। बाकी मैं डायरेक्टली आ जाता हूँ कॉर्पोरेट एक्शंस पे, क्योंकि हमारे पास ज्यादा कुछ है नहीं इस हफ्ते के लिए। अगर कॉर्पोरेट एक्शन की बात करूँ मैं तो ट्वेंटी फेब कल Coal India, Hindustan Aeronautics, Power Finance Corporation, Apollo Hospitals, Aurobindo Pharma, Steel Authority, SAIL, Brookfield India real estate MSTC ये सब एक्स डिविडेंड ट्रेड करेंगे और Choice International ex bonus trade करेगा। साथ ही साथ TCI Express Hikal Precision Wire Centum ये सब आपके लिए कल एक्स डिविडेंड ट्रेड करेंगे। और रिजल्ट्स आपके लिए आते हुए दिखने वाले हैं कल के सेशन में ई ए बी बी के, जो कि इंपॉर्टेंट है। तो यही सारी चीजें थी जो आपको फोकस में रखनी है कल। होप आपको सारी जानकारी वीडियो अच्छी लगी होगी। Thank you so much for watching this video. Good night guys.